So welcome back दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग अगर मैं यहाँ पर बात करूं government and PSU sector की तो हमारे मन में हमेशा एक चीज रहती है कौन से ऐसी job होती है जो government sector में सबसे जादा supreme level पे होती है यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ UPSC की I am damn sure I am 200% sure की अगर आप में से कभी भी किसी भी person ने government या PUC sector के अंदर career build करने का सोच है तो उसने UPSC और SSC जैसी बड़ी organization का नाम definitely सुना होगा अगर मैं आपसे कहूँ कि जो आज की update है वो UPSC की तरफ से निकली है एनी graduate यहाँ पर apply कर सकते हैं और यहाँ पर आपका salary package है वो बहुत ज्यादा awesome तो रहेगा पर यहाँ पर सबसे अधर important होता है power power in the sense जो आपकी profile होती है जो आपकी designation होती है वो हमेशा A level की रहती है तो यहाँ पर आपके career और आपके power को वो milestone मिल सकता है जिसके लिए आप government sector के तयारी करते हैं तो कौन सी profile है कैसे apply करना है जो भी छोटी छोटे question आपके मन में सभी question के सभी answer इसी वीडियो में मिलने वाले है don't waste your time वीडियो को like करिये और चलिए start करते है welcome back to PSU and government जो vacancy results मैं सचेंच चुहान आपके लिए लेके आज जुका हूँ UPSC recruitment 2021 22 की update बात करें location के आपके all over India होने वाली है मतलब कोई location का यहां पर barrier नहीं है age limit जो सबसे बड़ा factor होता है government एक सरकारी exam के अंदर तो यहां पर आपकी age limit 18-30 साल दी गई है मतलब यहां पर maximum candidate apply कर सकते है अगर बात करें application की last rate चुकि government exam की हमेशे class rate उटती है और that's why I am saying कि आप कभी भी हमारे channel पे आए कभी भी हमारे channel के थ्रूँ आपको वीडियो मिले आपको job कर notification मिले उसके बाद आपको सबसे पहले काम करना है वो है आपको चैनल को subscribe करके bell icon को जो रूब प्रस करना है चुकि जिससे आपको daily latest job की notification मिलती रहे तो आपकी जो last rate होने वाली है form apply करने की 26 अप्रायल होने वाली है तो don't waste your time आप जल्दी से जल्दी नीचे वीडियो के description में आपको link मिला है officially website का जहां पर आप सारी चीज़े चेक भी कर सकते हैं और आप directly apply भी कर सकते हैं तो back to the content आते हैं बात करते हैं qualification की और आपकी designation की और आपकी profile की तो यहां पे जो दो profile पे job निकली है पहली है आपकी IES Indian Economic Service second है आपकी ISS Indian Statical Service तो दोनों ही profile पे any graduate, any post graduate apply तो कर सकते हैं अगर आपकी qualification इनी सबी stream से relevant है तो आपके लिए काफी ज्यादा better रहेगा चुकि आपका जो exam होने वाला है उसके अंदर जो exam का criteria, exam की percentage है वो इस तरीके से divide करी गई है कि आपको अपनी course study पता होनी चाहिए मतलब जो आपने अपनी graduation में पड़ा है वो चीज आपको यहाँ पे आनी चाहिए तो right now we will discuss कि exam का pattern क्या होने वाला और किस तरीके का आपका selection procedure रहेगा तो selection procedure को यहाँ पे basically दो पार्ट में divide करा है पहला पार्ट आपका रहेगा जिसके अंदर exam होगा दूसरा पार्ट आपका रहेगा है जो interview होगा दोनों ही पार्ट को जैसे आप complete करते हैं आपका final selection हो जाएगा तो सबसे पहले बात करते है stage 1 और exam 1 की जो आपका exam 1 है उसमें particularly आपके 6 subject होने वाले है 6 subject क्या हो या 6 महां पे part होने वाले हैं जिसमें आपको score करना है 1000 number का आपका score होगा तीन घंटे आपको इस particular exam के लिए मिलेंगे तो यह 6 subject और इनका percentage है जो इनका weightage है score का वो आप हमारी screen पे देख सकते हैं इसमें दो आपके common subject है जिसके अंदर आपका English हो गया आपका general studies हो गया तो इन दोनों ही subject से almost almost आपसे 200 questions put up किये जाएंगे जो कि आपका subjective based होने वाले हैं फिर आपका core study है जैसे economics 1 और economic second जो है exam लिया जाएगा एक हजार में से आपको maximum यहाप पर अपना score लेके आना है तो जैसे आपका exam 1 या मतलब क्या हो आपका exam complete होता है आप redirect हो जाएंगे interview के लिए interview आपका 200 number का होगा जो आपको maximum score करना है interview यहाप पर काफी अच्छे level का होता है चूकि आपकी profile level, registered officer level, A level तक की यहाप आपको मिलती है तो that's why interview के preparation जरूर करें अगर आप यहाप पर form को apply कर रहे हैं अब 1200 में से आपका maximum cut off जाती है जितना ज़्यादा आप score करेंगे selection के chances आपके उतने ज़्यादा हो जाएंगे और यहापे काफी सारे person को doubt होता है P.E.T. को लेके मतलब जो उनका physical test होता है काफी सारे person को ऐसा लगता है कि U.P.S.C.D.S की तरह physical test नहीं लेती है हाँ उसकी तरह नहीं लेती पर physical test definitely लेती है जो आपका physical test है वो qualified in nature होता है मतलब यहापे बहुत journal हो बहुत basic task दिया जाता है जैसा आपको एक किलोमेटर जस्ट वाकिंग करनी है इस type के आपके बहुत छोटा सा task होता है जो आप easily perform कर सकते हैं अगर आपको कोई भी problem नहीं है medical से related तो यह थी इस particular job का पूरे detail overview जिससे आपको एक basic idea लग सकता है कि you are suitable candidate yes or not नीचे मुझे comment section में जरूर बताना है आपने से कितने candidate यहाँ पर apply कर रहे है अगर आप apply नहीं कर रहे है उसका reason क्या है चुकि अगर आप हमार से reason share करोगे तो we will try कि आपके recording next video में ले क्या है मैं सचीन चाहान आप से मिलूँगा next video में next content के साथ जै हिंद